दिल्ली को अब दिखाई दे रहा है कि उसके पास कोई विकल्प नहीं है सिवाय भाजपा के, कि दिल्ली की सत्तर में से सत्तर सीटों पे दिल्ली वाले भाजपा को सेवा का मौका दें। कोई नहीं है टक्कर में, केवल भाजपा है इस सेवा के कार्य में। इस चुनाव के बाद कांग्रेस दिल्ली की राजनीति से अदृश्य हो जाएगी।
राजधानी दिल्ली में आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर अब दिल्ली बीजेपी ने भी अपनी कमर कस ली है। ऐसे में दिल्ली बीजेपी की ओर से परिवर्तन यात्रा अब निकाली जाएगी। इसी विषय पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं दिल्ली बीजेपी मीडिया प्रमुख Praveen Shankar Kapoor जी, उन्हीं से बातचीत करते हैं। प्रवीण जी, आपसे जानते हैं कि अब यात्रा निकाली जाएगी, लोगों के बीच आप सब जाओगे, तो क्या कुछ इसका मुख्य उद्देश्य रहेगा?
देखिए, मुख्य उद्देश्य चुनाव का समय है, लोगों को ये बताना है कि भारतीय जनता पार्टी आपके बीच है। दिल्ली ने पिछले दस वर्ष खास तौर पे विनाश और बर्बादी के देखे हैं। दिल्ली ने पिछले दस वर्ष केवल और केवल भ्रष्टाचार और प्रशासनिक अराजकता के देखे हैं। ऐसे में दिल्ली अब देश के डबल इंजन विकास से जुड़ने के लिए बिल्कुल तैयार है। दिल्ली को अब दिखाई दे रहा है कि उसके पास कोई विकल्प नहीं है सिवाय भाजपा के। हम सिर्फ परिवर्तन यात्रा के नाम से जो यात्रा निकालेंगे, वो दिल्ली के मन ने जो परिवर्तन तय किया है उसको प्रकटतम रूप में लोगों के बीच ले जाने का काम करेंगे। दिल्ली में एक वातावरण तैयार करेंगे। हम दिल्ली में एक ऐसा वातावरण तैयार करेंगे, हम तो चाहेंगे कि दिल्ली की सत्तर में से सत्तर सीटों पे दिल्ली वाले भाजपा को सेवा का मौका दें।
प्रवीण जी, एक बात और हम आपसे जानते हैं कि एक तरफ आम आदमी पार्टी ने अपनी पद यात्रा निकाली, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि कांग्रेस की न्याय यात्रा चल रही है और अब बीजेपी ने भी ठान लिया है कि परिवर्तन यात्रा, तो ऐसे में क्या कांटे की टक्कर आपको दिख रही है, क्योंकि मैदान में तीनों पार्टियां उतर गई हैं?
देखिए, मुझे कोई टक्कर नहीं दिखाई दे रही, कोई नहीं है टक्कर में, केवल भाजपा है इस सेवा के कार्य में। तो इसलिए इस चुनाव में अब कोई टक्कर नहीं है भारतीय जनता पार्टी के लिए। आम आदमी पार्टी अपने भ्रष्टाचार के कारण, अरविंद केजरीवाल के शीश महल के कारण, अरविंद केजरीवाल की अराजकता के कारण, अरविंद केजरीवाल के घमंड के कारण अब जनता से बहुत दूर जा चुकी है। कांग्रेस तो ना रेस में, ना तीन में, ना तेरह में, वो तो सिर्फ वैसे ही अपना समय काट रहे हैं।
इस चुनाव के बाद कांग्रेस दिल्ली की राजनीति से अदृश्य हो जाएगी।
अगर परिवर्तन रैली, परिवर्तन यात्रा की बात करें तो ये कब से शुरू होगी और क्या कुछ ये 70 विधानसभाओं को कवर करेगी?
देखिए, मैं एक छोटा कार्यकर्ता हूं और हमेशा अपनी लिमिट्स जानता हूं। आज हमने एक संयोजन समिति अनाउंस की है परिवर्तन यात्रा के लिए, श्री हमारे पूर्व अध्यक्ष श्री सतीश उपाध्याय जी के संयोजन में, उसमें आठ अन्य सदस्य हैं। आज मैं आपको केवल इतनी जानकारी दे सकता हूं, कब से होगी, कहां-कहां होगी, वो सब जानकारी हमारे प्रदेश अध्यक्ष श्री वीरेंद्र सचदेवा जी देंगे।
तो बिल्कुल ये थे हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद दिल्ली बीजेपी मीडिया प्रमुख Praveen Shankar Kapoor जी। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि अब दिल्ली बीजेपी अभी भी मैदान में उतर चुकी है और अब बदलाव भी अब दिल्ली की जनता कहती हुई नजर आ रही है। और अब ये देखना होगा कि परिवर्तन रैली जो दिल्ली बीजेपी की ओर से निकाली जाएगी उससे आग आने वाले विधानसभा चुनाव पर कितना असर पड़ेगा। हालांकि Praveen Shankar Kapoor जी ने सीधे तौर पर यह कहा है कि अब दिल्ली की जनता बदलाव चाहती है और भाजपा इस बार दिल्ली में आने वाली है। कैमरा पर्सन दिलीप के साथ कुणाल शर्मा, Punjab Kesari, दिल्ली।